Okay so hello everyone, आशा करता हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे से होंगे और आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन भी काफ़ी अच्छे चल रही है। मेरा नाम है केतन और आप सभी का रीजनिंग के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एंड फाइनली वो मोमेंट आ चुका है जब हम अपने एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक को ख़त्म करने की तरफ बढ़ रहे हैं और इस टॉपिक का नाम है ऑफकोर्स SYLLOGS। और SYLLOGS में आज हम जो देखने जा रहे हैं वो है कोडेड SYLLOGS, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा एक अच्छा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है कोडेड SYLLOGS में भी। इसमें ये मान के चलिए कि लगभग 80% चीज़ें आप पहले से पढ़ के आए हो वही यूज़ होंगी, बाकी 20% में कुछ एक्स्ट्रा जो होगा वो ये होगा कि एक कोड की फॉर्म में आपको यहाँ पर इस बार स्टेटमेंट्स और कंक्लूजन्स दिए जाएंगे, आपको उन कोड्स को डिकोड करना है और उसके बाद आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो 20% में आप आज वही चीज़ें सीखोगे कि किस तरह से हमें डिकोड करना होता है, ठीक है। बाकी आज के इस लेक्चर के बाद फिर फाइनली मेरी तरफ से SYLLOGS कंप्लीट हुआ और फिर आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। आपको यहाँ पर ये कुछ सिंबल्स वगैरह दिए गए हैं, इन सिंबल्स का यूज करके हमारे पास एक, दो और ये तीन क्वेश्चंस मैंने आपके लिए यहाँ पर मैं लेकर आया हूं। देखिए लिखा हुआ है कि ए स्टार बी का मतलब होगा ऑल ए आर बी, ठीक है। जिस तरह से हमने कोडेड ब्लड रिलेशन में पढ़ा, पढ़ा था तो वैसे ही कोडेड ब्लड रिलेशन में भी हम क्या करते थे, कोड्स को डिकोड करते थे, उसके बाद सॉल्व करते थे। सिमिलरली यहाँ पर भी हमें क्या करना है कि कोड्स को डिकोड करना है, ठीक है। तो ए स्टार बी का मतलब है all A R B, A percentage B का मतलब है कि some A R B, A less than B का मतलब होता है नो ए इज बी, और ए ग्रेटर देन बी का मतलब होता है some A are not B, right. और क्वेश्चन मार्क अगर कभी भी आया तो ये शो करेगा कि कोई ना कोई पॉसिबिलिटी केस जरूर होगा, ठीक है। और यही इंपॉर्टेंट होते हैं पॉसिबिलिटी केसेस, ठीक है, जो कि आपको पता है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला कोल्ड और वाटर में लिखा हुआ है स्टार, तो स्टार का मतलब क्या है, देखो स्टार का मतलब होता है ऑल ए आर बी, मतलब ऑल कोल्ड आर वाटर। बहुत ईजी है, कुछ नहीं है, बस देखते चलो। सारे के सारे कोल्ड हमने क्या कर दिए भाई, वाटर कर दिए, समझ में आ गया, ऑल कोल्ड आर वाटर हो गए। फिर वाटर और आइस में कहता है परसेंटेज, तो परसेंटेज का मतलब क्या होता है, परसेंटेज का मतलब होता है यहाँ पे सम ए आर बी, मतलब सम वाटर आर आइस, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो सम वाटर आर आइस हम ऐसे कर देंगे। फिर आपसे कहता है देखो आइस और क्यूब के अंदर क्या है, ग्रेटर, तो ग्रेटर का मतलब होता है some A are not B, इसका मतलब हो गया कि, अ, some ice are not cube. तो आप क्या करोगे, आइस आपने बना ही लिया है, अब आप क्यूब यहाँ पे बना लो, ठीक है। तो ये जो क्यूब है ना, और फिर हम कैसे करते हैं आप जानते हो कि सम आइस मतलब इतनी जो आइस है, ठीक है, ये आइस कभी भी क्या नहीं हो सकती, क्यूब्स नहीं हो सकती। यहां पर जो आपने ये सी अंदर वाला जो लिखा हुआ है ना, ये कोल्ड है, इसको ध्यान रखना कि ये कोल्ड था, ठीक है, और बाहर वाला क्यूब है। तो इस तरह से हमने अपना वेन डायग्राम तो बना लिया। अब जब हम अपना वेन डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं उसके बाद हमारा काम क्या होता है कि हम अपने बाकी जो कंक्लूजन्स हमको यहाँ पर दिख रहे हैं उन्हें हमें यहाँ पर क्या करना होता है, क्रॉस चेक करना होता है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला आपसे कह रहा है कि वाटर परसेंटेज कोल्ड, और परसेंटेज को क्या बोला गया ऊपर देखो सम, यानी कि सम वाटर आर कोल्ड ये आपसे कह रहा है। तो चेक करते हैं, बिल्कुल सही है। जब ऑल कोल्ड आर वाटर होता है तो यहाँ से सम, ऑल का केस सम के केस को जरूर देता है, आप जानते हो। तो सम कोल्ड आर वाटर भी सही होगा और सम वाटर आर कोल्ड भी सही होगा, तो सम वाटर आर कोल्ड बिल्कुल सही है, ठीक है। फिर अगला देखो परसेंटेज है, मतलब क्या बनेगा, सम। तो सम आईज आर वाटर ये आपसे कह रहा है, तो सम आईज आर वाटर बिल्कुल ठीक है। जब सम वाटर आर आईज है तो सम आईज आर वाटर जरूर सही होगा, मतलब दूसरा वाला केस भी बिल्कुल सही है। तीसरे में बात करते हैं, देखो अब इसको ध्यान से समझना, कोल्ड और क्यूब के बीच में लेस देन है और क्वेश्चन मार्क है। तो आप देखो लेस देन का मतलब क्या होता है, नो, मतलब एक तरह से नो कोल्ड इज क्यूब ये बना, और नो कोल्ड इज क्यूब के साथ साथ परसेंट, अ, क्वेश्चन मार्क है, क्वेश्चन मार्क शो करता है बच्चों पॉसिबिलिटी को। तो ये पता कंप्लीट क्या बना, मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। ये कंप्लीट बना कि नो कोल्ड, ठीक है, being cube, no cold being cube is a possibility, ये आपका कंप्लीट कंक्लूजन बना और इसको आपको चेक करना है कि no cold being cube is a possibility. अब आपसे कहता है कि एक ऐसा डायग्राम बनाकर दिखा दो जिसमें कोल्ड और क्यूब के बीच में कोई भी रिलेशन ना हो, एक ऐसा डायग्राम बनाकर दिखा दो। तो अब अगर आप देखो ध्यान से तो आपका जो कोल्ड है ये और जो क्यूब है ये, इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन नहीं है ना। तो आपकी जो पॉसिबिलिटी वाला जो ये कह रहा है कि डायग्राम बनाओ, ये आपकी इटसेल्फ डेफिनेट जो स्टेटमेंट वाला वेन डायग्राम है उसमें बना हुआ है। तो अगर बना हुआ है तो पॉसिबिलिटी बिल्कुल सही हो गई, तो बस हमें दोबारा बनाने की जरूरत ही नहीं है, because statement का जो डेफिनेट डायग्राम होता है वो भी एक तरह से पॉसिबल डायग्राम कहा जा सकता है जब पॉसिबिलिटी की बात होती है, ठीक है, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट देखो क्या कह रहा है, क्यूब और वाटर में लिखा हुआ है ग्रेटर, तो अब ग्रेटर का मतलब क्या होता है, some A are not B, मतलब ये कह रहा है कि some cubes are not water. मैं यहां पे लिखता हूं देखो, some cubes are not waters, ठीक है। तो ये बात हो गई कि some cubes are not waters, इसको हमें क्या करना है, चेक करना है। अब आप देखो क्यूब्स ये रहे और वाटर ये रहे, तो अब आप कहोगे सर इनके बीच में एक तरह से इनडायरेक्ट रिलेशन है, मैं कहूंगा हाँ नो है। तो अगर है यहाँ पर तो हमें क्या करना पड़ेगा, सम नॉट भी मिलेगा, तो हमें यहाँ पे रिप्लेस करके चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो सम नॉट को किससे रिप्लेस करते हैं, आप जानते हो ऑल से, तो क्या बनेगा नया conclusion, all cubes are water. तो पहले बनाओ, तो अगर ऑल क्यूब्स हो गए आपके वाटर, ठीक है, तो आपने ये काम कर दिया कि सारे के सारे क्यूब्स क्या बन गया भाई, वाटर बन गए। अब हमारा काम होता है एक एक करके स्टेटमेंट्स को पुट करना। अगर हम कर ले गए तो रिप्लेसमेंट कहता है कि गलत होगा ओरिजिनल कंक्लूजन, और अगर हम नहीं कर पाए तो रिप्लेसमेंट कहता है कि ओरिजिनल कंक्लूजन सही होगा। अब आप देखो पहला आपसे क्या कहता है कि ऑल कोल्ड आर वाटर, ठीक है, तो सारे के सारे कोल्ड को आप यहाँ डाल दो, ये देखो सारे के सारे कोल्ड क्या हो गए, वाटर हो गए। फिर उसने आपसे बोला कि सम वाटर आर आइस, तो सम वाटर को आइस हम कैसे कर सकते हैं, हम सम वाटर को आइस ऐसे कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, हमने आइस कर दिया देखो सम वाटर को। और फिर आपसे कहता है कि कुछ आइस क्या नहीं है, क्यूब नहीं है, तो ये देखो इतनी जो आपको आइस दिख रही है ये वाली, ये आइस क्या नहीं है, क्यूब नहीं है, ठीक है। आपने बना के दिखा दिया, बना के दिखा दिया तो अल्टीमेटली गलत, यानी कि क्यूब ग्रेटर वाटर वाली जो बात होगी ये क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद लास्ट में आपसे कह रहा है क्यूब और आइस के बीच में, अ, ग्रेटर और पॉसिबिलिटी की बात कर रहा है, तो हम इतना रब करते हैं, उम्मीद करता हूं ये दोनों तो आपको समझ में आ गए होंगे। चलिए तो अगर हम बात करते हैं इसके ऊपर नेक्स्ट वाले पे, देखो ध्यान से, <clears throat> तो अब ग्रेटर की बात हो रही है, ठीक है, तो ग्रेटर में सॉल्व करो उसको, देखते हैं कि क्या आता है। लिखा हुआ है कि क्यूब और आइस में ग्रेटर और क्वेश्चन मार्क। तो ग्रेटर का मतलब क्या होता है, देखो some A are not B, मतलब some cubes are not ice, ये बात तो है ही है, लेकिन साथ में क्वेश्चन मार्क लगा मतलब पॉसिबिलिटी भी लगी है। तो नया कंक्लूजन क्या बनेगा, देखो some cubes, some cubes not being ice is a possibility, ये बनेगा नया कंक्लूजन आपका, some cubes not being ice is a possibility, ठीक है। तो ये आपका नया कंक्लूजन बनने वाला है। तो अगर क्यूब्स यहाँ पर हैं, आइस यहाँ पर है, और उसको कहता है कि सम नॉट की पॉसिबिलिटी उसको चाहिए, तो कोशिश करते हैं भाई बनाने की। देखो क्यूब्स ये रहे, ठीक है, और आइस आपके ये रहे। अब आप देखो ध्यान से समझना, अगर हम बात करें तो आइस और क्यूब के बीच में एक तरह से कैसा रिलेशन है, नो का, है ना भाई। सम नॉट का रिलेशन अगर है तो सम नॉट के रिलेशन की वजह से क्या होता है, नो का रिलेशन तो आया ही होगा, तभी तो सम नॉट का रिलेशन मेंटेन हो रहा है। ये बात आपको पता है, मैंने आपको सिखाया है, याद करिए क्लास नंबर आपकी पहली और केस नंबर तीसरा, नो के केस में हमने बात करी थी कि अगर नो का केस आया तो सम नॉट के केस को जरूर देता है, है ना, और अगर सम नॉट का केस आ रहा है तो मतलब आप इनडायरेक्टली कह सकते हो कि नो का केस तो जरूर रहा होगा, ठीक है। तो सम नॉट की बात हो रही है तो आप देखो इतने जो क्यूब हैं वो भी क्या नहीं होंगे, ऑफकोर्स आइस नहीं होंगे, तो वही वाली बात कह भी रहा है। तो क्यूब्स और आइस की बात चल रही है, पॉसिबिलिटी बिल्कुल सही है। आपका इटसेल्फ जो स्टेटमेंट वाला वेन डायग्राम है यही इनफैक्ट पॉसिबिलिटी को शो कर रहा है, समझ में आ गया। तो ये जो है स्टेटमेंट वाला, अगर आपसे कहता कि यहाँ पर इसकी जगह पे नो होता, मतलब लेस देन का सिंबल अगर होता और क्वेश्चन मार्क लगा होता, तो no cube being ice is a possibility, तो no cube being ice is a possibility, वो वाली बात भी क्या हो जाती, बिल्कुल सही हो जाती, क्योंकि पॉसिबिलिटी कह रही है कि जैसा मैं कह रही हूँ बस मुझे बनाकर दिखा दो, वो वाला काम हो जाता, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये पॉइंट आपको क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। तो अगर ये क्लियर हो रहा है तो आगे चलते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ। देखो ध्यान से, अगला वाला जो क्वेश्चन है उसको भी बहुत ध्यान से करेंगे हम, ठीक है। इसमें भी कुछ और हमें बातें सीखने को मिलेंगी। चलिए देखिए, लिखा हुआ है कि इस बार सी वेव्स हैं और उसके बाद टाइड्स हैं, उसके बाद फिर मून है। तो अब सी और वेव्स में क्या लिखा हुआ है देखो, ग्रेटर। तो ग्रेटर का मतलब होता है सम आर not be, तो मतलब क्या बनेगा, जैसे आप यहाँ पर देखो सीज हैं और यहाँ पर क्या है, वेव्स हैं, ठीक है। तो अब अगर हम बात करें यहाँ पे तो some sea are not waves, मतलब इतने जो सी आप देख रहे हो ये क्या नहीं होंगे, ये कभी भी वेव्स नहीं होंगे। फिर आपसे कह रहा है वेव्स और टाइड्स में देखो स्टार, स्टार का मतलब होता है ऑल, तो सारी की सारी जो वेव्स आप देख रहे हो ये क्या बन जाएंगी, टाइड्स बन जाएंगे। फिर आपसे कह रहे हैं टाइड्स और मून में परसेंटेज, परसेंटेज का मतलब होता है सम, तो सम का मतलब क्या बनेगा कि सम टाइड्स आर मून, ये बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने अपना स्टेटमेंट से वेन डायग्राम तो क्लियर कर लिया है। अब आपसे पहला कह रहा है देखो कि मून और टाइड के बीच में परसेंटेज, और परसेंटेज का मतलब क्या होता है देखो सम, तो आपसे कह रहा है कि सम मून आर टाइड, तो सम मून आर टाइड बिल्कुल सही बात है, तो ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, because अगर सम टाइड आर मून है तो सम मून आर टाइड जरूर सही होंगे। फिर आपसे कहता है टाइड और वेव के अंदर ग्रेटर और क्वेश्चन मार्क। अब आप देखो ग्रेटर, ग्रेटर का मतलब होता है सम या नॉट भी, मतलब वो आपसे कह रहा है कि some tides not being waves is a possibility. मैं इस बात को लिख देता हूं यहां पे कि सम टाइड्स, ठीक है, not being Waves is a possibility, ठीक है, वेव्स is a possibility. वो आपसे कह रहे हैं कि एक ऐसा वेन डायग्राम बनाकर दिखा दीजिए जिसमें कुछ जो टाइड्स हैं, ठीक है, वो क्या नहीं हो रही हैं, वो वेव्स नहीं हो रही हैं। तो अब आप देखो ये टाइड्स हैं और ये वेव्स हैं, तो अगर आप इसकी बात करोगे तो आपके इटसेल्फ स्टेटमेंट वाले वेन डायग्राम में ही वो बात हो रही है, है ना। तो जब स्टेटमेंट वाले वेन डायग्राम में बात हो रही है तो आप इसको सही कर दोगे। लेकिन अब आपको ध्यान क्या देना उसको समझो। ध्यान आपको यहाँ पर ये देना है कि अगर हम some tides not being waves is a possibility की बात कहते हैं तो वो आपसे कहता है कि एक ऐसा वेन डायग्राम बनाओ जिसमें सम नॉट का काम हो जाए। लेकिन ये जो आप केस देख रहे हो ना, ये वाला केस, ये वाला केस एक तरह से पॉजिटिव केस है वेव और टाइड के बीच में। तो जब वेव और टाइड के बीच में पॉजिटिव केस है, ऑल का केस है, तो ना तो कभी सम नॉट देगा और ना ही वो कभी सम नॉट की पॉसिबिलिटी को देगा। एक तरह से अगर हम बात करें तो ये बात हमें समझ में आ सकती है, लेकिन फिर भी अगर हम बात करते हैं पॉसिबिलिटी वाली यहाँ पर, तो सम नॉट का केस यहाँ पे निकल सकता है। कैसे निकल सकता है कि भाई एक डायग्राम बनाना है जिसमें कुछ जो टाइड्स हैं वो क्या ना हो, वो वेव्स ना हो। तो इतनी जो टाइड्स हैं वो वेव नहीं है ना, ऑफकोर्स। तो अगर हम स्टेटमेंट वाले डायग्राम की बात करें तो उसमें ही ये चीज निकल रही है। तो जब निकल रही है तो हम इसको क्या कर देंगे, ऑफकोर्स सही कर देंगे। समझ में आ रहा है? तो ये ध्यान रखना। अगला कह रहा है आपसे टाइड और वेव के बीच में परसेंटेज। तो परसेंटेज का मतलब क्या हो गया, सम। तो आपसे कहता है कि सम टाइड्स are wave, तो टाइड्स ये रही, वेव ये रही, तो जब some all waves are tides है तो of course some tides are wave वाली बात भी बिल्कुल सही हो जाएगी। उसके बाद आपसे कह रहे हैं देखो वेव और मून के बीच में लेस देन और क्वेश्चन मार्क। अब लेस देन का मतलब होता है देखो नो, तो आपसे कह रहा है कि no wave being moon is a possibility. अब देखो वेव ये रहा है, मून ये रहा है। अब आपसे कह रहा है कि no wave being moon is a possibility. एक ऐसा वेन डायग्राम बनाकर दिखा दीजिए जिसमें वेव और मून में कोई भी रिलेशन ना आ रहा हो। तो इटसेल्फ आपको देखो क्वेश्चन में ही बना हुआ है, तो बना हुआ है तो ऑफकोर्स ये भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि ये अब आपको चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। हमारी और आपकी फ्रीक्वेंसी ऑफकोर्स मैच कर रही होगी, because इतने सारे क्लासेस लेने के बाद SYLLOGS में मैं कम से कम 14 लेक्चर्स ले चुका हूं। ये फिफ्टींथ लेक्चर है जो कि आपका लास्ट लेक्चर है SYLLOGS पे। तो अब पंद्रहवें लेक्चर में जब हम SYLLOGS को खत्म करने जा रहे हैं तो ये चीज़ें आपको उम्मीद करता हूँ कि अब चीज़ें एकदम सही से समझ में आ रही होंगी। ठीक है, चलो नेक्स्ट बात करते हैं लैशेज, आईज, स्पेक्स और लेंस की बात हो रही है। तो पहले इसके लिए एक बार डायग्राम बना लेते हैं और देखते हैं कि इसके लिए क्या डायग्राम बनेगा। ठीक है, देखिए ध्यान से, आपसे कह रहा है कि लैशेज और आईज में परसेंटेज, परसेंटेज का मतलब क्या होता है देखो सम, तो क्या हो जाएगा भाई सम लैशेज आर आईज, ये बन जाएगा ना। और उसके बाद आपसे कह रहा है आईज और स्पेक्स के बीच में लेस देन, तो लेस देन का मतलब होता है नो, मतलब नो आईज is specs, ये वाला काम हो जाएगा। अच्छा ये लैशेज हैं तो मैं इसको एल ए कर दे रहा, ठीक है। और उसके बाद आपसे कह रहा है स्टार, स्टार का मतलब होता है ऑल, तो सारे के सारे जो स्पेक्स हैं वो क्या है भाई, वो सारे के सारे लेंस हैं। क्लियर हो गया। अब आप देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि लेंस और आईज के बीच में ग्रेटर, तो ग्रेटर का मतलब क्या होता है बताओ, some A are not be, तो क्या बनेगा some lenses are not eyes, ये तो बनेगा। अब आप देखो ये रहे लेंसेज और ये रहे आईज, तो एक तरह से इनके बीच में नो का रिलेशन है, तो ऑफकोर्स सम नॉट का रिलेशन भी बड़े आराम से बना लोगे आप, बना लोगे तो ये बात बिल्कुल सही हो जाएगी कि some lenses not being eyes is up, sorry ये गलत हो जाएगा because आप बना लोगे रिप्लेस करके, है ना। तो जब आप कर लोगे रिप्लेस करके, क्योंकि देखो आपसे कह रहा है कि सम नॉट की बात है, है ना, ग्रेटर, हाँ ये रहा, देखो सम ए आर not be. आपसे कह रहा है कि एक ऐसा वेन डायग्राम बनाओ जिसमें some lenses are not eyes है, तो सम नॉट को किससे रिप्लेस करेंगे? ऑल से। मतलब सारे के सारे लेंसेज आपको किसमें डालने पड़ेंगे? सारे के सारे लेंसेज आपको डालने पड़ेंगे आईज में। जरा डाल के देखते हैं, देखो रुको, अभी सारे के सारे लेंसेज हमने किसमें डाल दिए? आईज में, समझो, ठीक है। मैं एक बार आपको फिर से समझाता हूँ। देखो इसको अगर हम बात करें तो लेंसेज और आईज के बीच में ग्रेटर है ना, ग्रेटर का मतलब क्या होता है? सम नॉट। तो नया कंक्लूजन क्या बनेगा हमारा, हम इसको चेक करने जा रहे हैं। देखो some lenses are not eyes, ठीक है, यही तो बनेगा। तो अगर some lenses are not eyes हमें इसको चेक करना है, तो अब हम क्या करेंगे, हम ये करेंगे कि सम नॉट को रिप्लेस कर देंगे ऑल से, तो बनेगा ऑल लेंसेज आर आईज जो मैंने बनाया, ठीक है, ऑल लेंसेज आर आईज हमने बना दिया। अब हमारा काम है कि एक एक करके स्टेटमेंट को इस पर पुट करें। अगर पुट कर लेगा तो ये सही हो जाएगा, अगर नहीं पुट कर पाए तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं, पहला आपसे कहता है कि लैशेज हैं कुछ आईज, तो लैशेज कुछ कर लो आईज, कोई इशू नहीं है। फिर आपसे कहता है कोई भी आई क्या नहीं है, स्पेक्ट। अच्छा सारे के सारे स्पेक्ट्स लेंस में है, तो सारे के सारे स्पेक्ट्स तो आपको लेंस में डालने पड़ेंगे, मजबूरी है। और उसके बाद आपसे कहता है कोई भी आई क्या नहीं होगी स्पेक्ट। आपने तो यहाँ पे सारे के सारे स्पेक्ट आई कर दिए, मतलब रिलेशन बना दिया स्पेक्ट्स और आईज में, जबकि ये कहता है कोई रिलेशन नहीं होगा स्पेक्ट्स और आईज में, आप नहीं कर पाए, नहीं कर पाए तो इसलिए ये, ये वाला पॉइंट आपका हो गया सही। क्लियर है? तो इस तरह से हम यहाँ पे ये काम कर सकते हैं। चलिए दूसरा वाला अगर हम देखें तो ये वाला क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट देखते हैं, देखो अगले वाले में क्या रहा है कि स्पेक्स और आईज के बीच में, ठीक है, लेस देन का साइन है, और लेस देन का साइन क्या शो करता है, देखो नो को, मतलब नो स्पेक्स इज आईज, ठीक है, या नो स्पेक्स आर आईज। तो स्पेक्स ये रहे और आईज ये रहे। तो अब आप देखो जब नो आईज आर स्पेक्स हैं तो नो स्पेक्स आर आईज, ये बात बिल्कुल सही हो जाएगी, रिप्लेस करने की जरूरत भी नहीं है आपको, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि अगर ए की बी से लड़ाई है, ठीक है, ए बी से बात नहीं करता तो बी की भी ए से क्या हो गई, ऑफकोर्स लड़ाई हो गई, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है। चलिए इसको भी रब करते हैं, ये वाला पॉइंट आपका समझ में आ गया होगा। परसेंटेज की बात करें तो परसेंटेज का मतलब होता है सम। अब आपसे कह रहा है आईज और लैशेज में सम, तो मतलब सम आईज आर लैशेज ये बनेगा। तो अब आप देखो आईज ये है लैशेज ये है, तो जब सम लैशेज आर आईज हैं तो of course some eyes are lashes भी जरूर बनेगा। तो ये वाला पॉइंट भी क्या है, बिल्कुल सही है, क्योंकि जब सम का केस होता है, अगर सम ए आर बी हो रहा है तो of course some B are A reverse भी सही जरूर होता है। लास्ट आपसे कह रहा है देखो लैशेज और स्पेक्स के बीच में ग्रेटर है, है ना, तो अगर लैशेज और स्पेक्स में ग्रेटर है तो ग्रेटर का मतलब होता है सम नॉट, तो मतलब some lashes are not specs, क्या बनेगा बताइए, तो some lashes are not specs, ये तो बात बनेगी। तो अब आपसे कह रहा है जब सम नॉट का केस आ गया तो आप इसको किससे रिप्लेस करोगे, ऑल से। तो आपका काम होगा कि ऑल लैशेस को आप क्या बना दो, स्पेक्स। तो करते हैं, देखो सारे के सारे जो लैशेज हैं हमने इनको बना दिया क्या भाई, स्पेक्स बना दिया, ठीक है। अब आप स्टेटमेंट को पुट करो, कुछ लैशेस क्या है, आईज, तो जब कुछ लैशेस आईज हैं तो हमने कुछ लैशेस आईज ऐसे बना दिए। फिर आपसे कहता है कोई भी आई क्या नहीं होगा, स्पेक्ट। आपने तो कुछ ना कुछ आई स्पेक्ट बना दिए, आप नहीं कर पाए, जब नहीं कर पाए तो इसलिए क्या हो गया, सही हो गया, ठीक है। तो जब नहीं कर पाते हैं तो रिप्लेसमेंट कहता है कि आपको क्या करना पड़ेगा, सही। तो इस तरह से हमने यहाँ पर अपने कोडेड SYLLOGS के इन तीनों क्वेश्चंस को कंप्लीट किया। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो फाइनली मेरी तरफ से जो मैंने SYLLOGS में स्टार्टिंग में आपको जो सिलेबस लिखवाया था कि हमें ये ये बातें पढ़नी है SYLLOGS के अंदर, वो आज मैं इस वीडियो में आपको ये बोलता हूँ कि हमने कंप्लीट करी है। कोडेड SYLLOGS जो आपका लास्ट बच रहा था वो मैंने फिफ्टींथ लेक्चर की फॉर्म में आपके SYLLOGS में कोडेड SYLLOGS को पढ़ाकर वो भी ख़त्म किया, ठीक है। तो अब इससे पहले देखा जाए तो मैंने आपको केसेस पढ़ाए हैं, कुछ कंक्लूजन्स पढ़ाए हैं, कुछ नोट पॉइंट्स पढ़ाए हैं, ठीक है। सेपरेट सेपरेट मैंने पॉसिबिलिटी के केस आपको पढ़ाए, रिप्लेसमेंट मेथड क्या होता है हमने उस पर बात करी, सम का केस, ऑन ऑल का केस, सम प्लस नो का केस, बहुत सारे केसेस हमने डिस्कस किए। साथ में मैंने आपको ओनली का केस पढ़ाया है, ओनली अ फ्यू का केस पढ़ाया है, कुछ जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं मैंने उसकी लिस्ट आपको बताई थी, और फाइनली फिर हमने आज कोडेड SYLLOGS को भी कंप्लीट कर लिया। तो इस तरह से मेरी तरफ से आज SYLLOGS का टॉपिक कंप्लीट होता है पूरी तरह से। अब आप इसको पढ़िए, फिर से रिवीजन करिए और अपने जो आपके पास स्टैंडर्ड बुक है आप उसे अपना प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। If you have any doubt then you have my WhatsApp number, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैं इसको एक बार फिर से मेंशन कर रहा हूँ, seven zero five two double eight double seven double nine, ठीक है। And my name is Ketan. तो आप मुझे इस नंबर पे क्या करेंगे, व्हाट्सएप या फिर कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट टॉपिक जल्दी से शुरू होगा और उसको भी जल्दी से हम ख़त्म करेंगे। आपको मज़ा आ रहा है, कोर्स आपको सीखने को मिल रहा है बहुत सारी चीज़ें, और आप अपने आपको अब इस लेवल पे आ चुके होंगे कि थोड़ा सा कॉन्फिडेंस अब आपको फील होने लगा होगा, ठीक है। तो good luck for your exam, keep studying, keep sharing this course. Thank you, bye.